जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज हम आपके लिए MP police एग्ज़ाम जो 8 फरवरी को हुआ है, इसकी फ़र्स्ट शिफ्ट के सभी प्रश्न लेके आए हैं जो आपकी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो आज का जो था MP GK ज़्यादा पूछा गया है और थोड़ा डीपली पूछा गया है, और जो MP GK पूछे जा रहे हैं वो सभी हमारी वीडियो से ही आ रहे हैं। तो आप जाके प्लेलिस्ट में हमारी वीडियो देखें MP GK की, क्योंकि उसी से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और यदि आप लोग साढ़े बारह सौ जो most important M P M C Q question है MP police के लिए बनाई गई है, तो साढ़े जो बारह सौ प्रश्नों की pdf है उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर दी हुई लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न पूछा गया था कि वन विहार राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है। तो इसमें इसको आपने हेक्टेयर में पूछा गया था कि कितने हेक्टेयर है, तो इसका राइट आंसर होगा 445 हेक्टेयर है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था आगर मालवा के बैजनाथ मंदिर की चोटी की कितनी ऊंची है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 50 फीट ऊंची है। आगर मालवा के जो बैजनाथ मंदिर है उसकी सबसे ऊंची चोटी कितनी, मतलब उसकी ऊंचाई कितनी पूछा गया था, तो 50 फीट ऊंचाई है। यह भारत का एकमात्र मंदिर है जिन्हें अंग्रेजों ने बनाया था। तो ये क्वेश्चन अब बदल के भी इस तरह का आ सकता है, तो देख लेना है कि यह भारत का एकमात्र ऐसा मंदिर है जिन्हें अंग्रेजों ने बनाया था, और इसकी इसका राइट आंसर क्या होगा, तो पचास फीट इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ राज्य को कब अलग किया गया है? तो मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ राज्य को 1 नवंबर 2000 को अलग किया गया था। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग होकर भारत का 26वां राज्य बना था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, 1 नवंबर 2000 को यह अलग होकर बना था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, लीला जोशी को किस क्षेत्र में पद्मश्री अवार्ड दिया गया था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 2020 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। इनको 23 साल से आदिवासी महिलाओं व बेटियों का निःशुल्क इलाज करने के लिए यह सम्मान दिया गया था। तो अगर इस तरह का ऑप्शन में नहीं होगा तो समाजवादी कार्य के लिए इनको समाज सेवा के लिए दिया गया था। इस तरह का या तो ऑप्शन में होगा समाज सेवा, या इनको 23 साल से जो आदिवासी महिलाओं और बेटियों का निःशुल्क इलाज कर रहे थे इसलिए इनको यह पद्मश्री अवार्ड 2020 में प्रदान किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? आज ये रासायनिक और भौतिक परिवर्तन के दो साइंस में उदाहरण पूछे गए थे। तो देखिए कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा बर्फ का पिघलना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, क्योंकि एक बार अगर बर्फ पिघलती है तो हम उसे फिर से बर्फ बना सकते हैं। रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है कि एक बार यदि वस्तु नष्ट हो गई तो उसे दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते, रासायनिक परिवर्तन यहाँ होता है। तो अगर बर्फ़ का पिघलना तो बर्फ़ पानी बन जाएगी और हम उन फिर पानी को जमा कर बर्फ़ बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो नहीं पूछा गया था। तो देखिए, टमाटर का हरा से लाल होना, अगर टमाटर एक बार हरे से लाल हो गया तो दोबारा उसे हरा नहीं करा जा सकता है, तो यह एक रासायनिक परिवर्तन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ध्यान करने से किस में लाभ होता है? तो ध्यान करने से मानसिक स्वास्थ्य में लाभ होता है। ये सभी प्रश्न आज सौ परसेंट आपके पेपर में पूछे गए थे। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जल संक्रमण बीमारियों से बचने के लिए निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए? तो क्लोरीन युक्त जल पिए, क्लोरीन युक्त जल पिए। जल जल संक्रमण बीमारियों से बचना है तो आपको क्लोरीन युक्त जल पीना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अजयगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो अजयगढ़ का किला पन्ना मध्य प्रदेश में स्थित है। यह किला आज पर पूछा गया था। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से चालू हुआ था? तो आपको बता देते हैं, पहली जो पंचवर्षीय योजना थी वह उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक चली थी और फिर उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक दूसरी पंचवर्षीय योजना चली थी, जब तक कि इनके जो प्रधानमंत्री थे वह पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। इनका कार्यकाल सन उन्नीस सौ सैंतालीस से स्टार्ट हुआ था और सड़सठ तक सड़सठ तक चला था, सड़सठ नहीं तिरसठ तक चला था। सत्रह साल का कार्यकाल था। तो इनका उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ तिरसठ तक चला था, सड़सठ सत्रह साल का इनका कार्यकाल था। चले नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान में कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान में अगर पहाड़ी पूछा गया तो काला पर्वत पर पेंच राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, तो इसका राइट आंसर होगा काला पर्वत। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था, कच्चा मच्चा बरुआ पत्थर कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो यह क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था, तो जो ऑप्शन है उसके हिसाब से आपको राइट करना था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लिया यार, सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि हमारे को हमारा मनोबल बढ़ जाए, जिससे कि हम आपके लिए और मेहनत कर सकें। जय हिंद दोस्तों।